You can see this, this is a geometry and this geometry is the simple harmonic motion. And, uh, हमें जो इसमें फाइंड करना है वो हमें फाइंड करना है डिस्प्लेसमेंट, हमें फाइंड करना है velocity और हमें इसका एक्सेलरेशन फाइंड करना है। और देखिए हमारे पास जो डेटा गिवन है उसके रिस्पेक्ट में ही हमें ये तीनों वैल्यूज हमें फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं हमें क्वेश्चंस में गिवन क्या है। हमें एम्पलीट्यूड दे रखा है और देखिए हमारे पास एम्पलीट्यूड है 5 सेंटीमीटर। हमारे पास में एम्पलीट्यूड देखिए मैंने कुछ डायग्राम में शो भी करा, ये कुछ एम्पलीट्यूड है रेड लाइन के, सब 5 सेंटीमीटर है। अब आप देखेंगे इसके अंदर हमें टाइम पीरियड दे रखा है and the time period, time period 4 second. Time period का मतलब होता है पूरा एक कंप्लीट ऑसिलेशन में लगने वाला समय, वो हमें दे रखा है कैपिटल टी 4 सेकेंड। और हमें इंस्टेंट ऑफ टाइम, इंस्टेंट का मतलब होता है एक सेकेंड के अंदर, एक सेकेंड के अंदर हमें डिस्प्लेसमेंट भी पता लगाना है, velocity भी और acceleration भी। तो चलिए हम बेसिक चीज़ें सबसे पहले यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। डिस्प्लेसमेंट का जो फॉर्मूला होता है y is equal to A sine omega t. Y जो होता है वो डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट करता है। और आपको रफली में बता दूं, ये जितनी भी लाइन से आप जहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं सब डिस्प्लेसमेंट कहलाती है। उस समय पे कितना उसका परपेंडिकुलर आया होगा उसी को डिस्प्लेसमेंट कहा जाता है। तो चलिए हम फाइंड कर लेते हैं, लेकिन हमें ओमेगा की वैल्यू लगेगी तो इसलिए ओमेगा का फॉर्मूला हम यहाँ पे लिख देते हैं two pi upon capital T. Capital T time period को रिप्रेजेंट करता है। तो चलिए सबसे पहले हम डिस्प्लेसमेंट फाइंड करते हैं। तो ए के प्लेस पर देखिए हम वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे जो हमारे पास है 5, तो हमने यहाँ सब्सटीट्यूट कर दी। देख सकते हैं आप ये 5 है, this is the 5, I explain over here, this is the 5। Sine omega के प्लेस पर टू पाई अपॉन फोर रखेंगे क्योंकि कैपिटल टी की वैल्यू 4 है, और आपको स्मॉल टी जो दे रखा है वो आपको 1 दे रखा है, क्योंकि इंस्टेंट का मतलब होता है उस एक सेकंड के अंदर हमें तीनों चीज़ें फाइंड करना है। अब जैसे ही आप 2 को 4 से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे 90 मिलता है और साइन 90 आई होप सो आपको क्लियर होगा 1 होता है। तो इस प्रकार से इस पूरे का कैलकुलेशन वैल्यू जब आप सॉल्व करते हैं तो आपको यहाँ से मिलता है 5 सेंटीमीटर। इसका मतलब इसका जो एम्पलीट्यूड आएगा एक सेकेंड में, एक सेकेंड में वो आएगा 5। इसका मतलब हम 100% यहाँ कह सकते हैं कि वो एक सेकेंड में या तो ये केस रहा होगा या ये केस होगा या ये केस या इसके कोई सा भी एक केस। और हमेशा याद रखें जब भी आप हाईएस्ट पॉइंट पर होते हैं तो velocity हमेशा वहाँ जीरो ही होती है। तो चलिए हम चेक करते हैं इसका velocity. ये velocity का फॉर्मूला होता है v is equal to r into omega. R का मतलब होता है यहाँ पे देखिए डिस्प्लेसमेंट, ये रहा वो डिस्प्लेसमेंट हॉरिजॉन्टल, और एम्पलीट्यूड का मतलब 5। तो आप यहाँ से जब पाइथागोरस लगाएंगे तो आपको आर की वैल्यू मिल जाएगी और आर आपको मिलेगा रूट के अंदर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आर का वैल्यू भी मेंशन कर दिया है। अब आप एक काम करें, पूरा डेटा यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दें इस पूरे इक्वेशन में। तो देखिए ओमेगा के प्लेस पर आप टू पाई अपॉन टी रखेंगे, आर की वैल्यू आप यहाँ रखेंगे, डिस्प्लेसमेंट आपको मिला है 5। आप पूरी इक्वेशन में जैसे ही रखते हैं तो देखिए आपकी velocity कितनी आ गई, 0। तो आप हमेशा याद रखें जब भी पेंडुलम मूव करता है तो जो सिंपल हार्मोनिक मोशन बनेगा हाईएस्ट पॉइंट पर वो हमेशा 0 ही होगा। अब देखिए थर्ड केस हमें एक मिनट के एक सेकंड में फाइंड करना है acceleration क्या रहा होगा, तो डेफिनेटली इसका acceleration जरूर रहा होगा। तो हम इसका acceleration फाइंड कर लेते हैं। ये फॉर्मूला होता है acceleration का, ओमेगा की value two pi upon T, T के प्लेस पर हम 4 सब्सटीट्यूट करेंगे और 4 का स्क्वायर 16 हो जाएगा। जैसे ही आप कैलकुलेट करते हैं पूरी वैल्यू को, मैग्नीट्यूड के प्लेस पर, डिस्प्लेसमेंट के प्लेस पर 5 आ जाएगा।
तो जो आपको एक्सेलरेशन मिलेगा वो pi square by four into five centimetre square मिल जाएगा। तो इस प्रकार से हम इस तरह के ऑसिलेशन प्रॉब्लम को एक इंस्टेंट ऑफ टाइम के अंदर इस डिफरेंट वे से फाइंड कर सकते हैं।